Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों BPSC TRE से संबंधित बड़ी खबरें निकल करके सामने आ रही है। कब तक आपका रिजल्ट आ सकता है दोस्तों, इसी से संबंधित ये बड़ी खबरें हैं। कशिश न्यूज़ के हवाले से ये खबर आ रही है। आइए देखते हैं विस्तार से दोस्तों। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. दोस्तों यहाँ पे देखिए बीपीएससी से संबंधित ये बड़ी खबरें हैं कि बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से जुड़ी बड़ी खबर है कि अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में जारी हो सकता है रिजल्ट। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कि 10 अक्टूबर तक आपको अपने ओएमआर को ही देखते रहना है दोस्तों, और उम्मीद यही है कि ओएमआर 10 अक्टूबर तक आपको देखना है और उसके बाद ही आपको रिजल्ट जारी किया जा सकता है। और यहाँ पे खबरें निकल करके आ रही है कि दूसरे सप्ताह में मतलब 13 से 14 अक्टूबर को जारी हो सकता है आपका रिजल्ट। दोस्तों यहाँ पे ये सितंबर मिस प्रिंटिंग हो गया है, मिस टाइपिंग है, ये सितंबर ये अक्टूबर होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ओएमआर सीट की जांच हो चुकी है पूरी, ओएमआर सीट की जांच पूरी हो चुकी है दोस्तों, और रिजल्ट बनाने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। ये देख लीजिए, आज अभी 2 अक्टूबर 2023 को अभी अभी दोस्तों ये अपडेट निकल करके सामने आ रही है। वहीं दूसरी अपडेट दोस्तों जो राज्यकर्मी को लेकर के है, आज 2 अक्टूबर है और सबकी उम्मीदें राज्यकर्मी पे है कि क्या आज माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राज्यकर्मी की घोषणा कर सकते हैं दोस्तों। तो इस संदर्भ में मैं आपको बता दूं कि उप मुख्यमंत्री माननीय तेजस्वी यादव सर की तरफ से कल शाम को बोला गया है, उनके तरफ से ये बयान आया है कि उचित समय आने पर राज्यकर्मी पे फैसला लिया जाएगा। उचित समय का इंतज़ार कर रहे हैं, उनका कहना है कि समय आएगा, उचित समय आएगा तो राज्यकर्मी पर माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तरफ से दोस्तों इस पे उचित फैसला लिया जाएगा। तो उम्मीद कम दिखाई देता है दोस्तों कि आज 2 अक्टूबर को राज्यकर्मी को लेकर के कोई कोई घोषणा सरकार के तरफ से किया जाएगा। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सन से बने के साथ बने रहें। धन्यवाद।